हेलो स्टुडेंट्स वान सेगन वेलकॉम बेक टुगे टुगे टुपर सेबेन तो स्टुडेंट्स डिस्कोशन करीबा चाइल्ड डैबलोमेंट एंड पेडागोजी रो किछी थियोरी देन विद MCQ कुँ आमें मध्यों डिस्कोशन करीबू तो फास्ट आमें थियोरी कुँ कभर करीबू देन थियोरी हिसाब रहे किछी MCQ मुँ प्रिप्यार करीची जहां कि आपन मानं करो CHT एक्जाम पाईं बहुत ही हेल्फफुल हब एबं अपकमिंग OTT VAD एंड जेती की सबुद टीचिंग एक्जाम पाईं ये मध्यों हेल्फफुल हबं तो विडियोरी को कॉम्प्लीटली देखांतु एबं जदि आपनो आमों चैनेल ले नुआ चन्दी तेवे चैनेल कु एबे ही सब्सक्राइब कर दियों तो जाहा पादर के आमों चैनेल ले बिभिन प्रकार क्लास हुँची से क्लास को एटेंड करी परीबे एबं जदि विडियो टी भर लागिवो तेवे विडियो को नियाती भाप्रेगोटे लाइक करीबे धन्यवाद तो देखांदू फा अशेस एट जदी आमें सिख्धा को था कही बा तेवे सिख्ध्या केत्र हुट्रे आमरे इभालॉसों टा नियाती भाबर ही भाव उची वास युट्वाण जो थेछविचिधर आमरो नियाती भापर रहि भाव उची Clay supply कोण ना अच्छा इभाल्वेशन कथा जदी कहुची तेवे इभाल्वेशन आउटे कोण थार इंपोर्टान पोईंट होची इभाल्वेशन इज क्वालिटेटिव इभाल्वेशन टा आमरो क्वालिटेटिव होई थाए Evaluation टा कोण ही जाए ना qualitative and subjective Evaluation टा हुची कोड़े qualitative and subjective process Then Then आमें देखिवा Measurement इजे pre-condition for evaluation Measurement टा कोण The measurement टा हुची evaluation पाई गोडे pre-condition Measurement is quantitative and objective Measurement टा हुची quantitative and objective While evaluation is qualitative and subjective So आपनों भल्स टाको करी बे Measurement टा हुची सबुबेले objective Objective टाको आमें measure करी थाऊ Subjective टाको आमें evaluate करी थाऊ Evaluation करी थाऊ Thus, while measurement aims only add Asserting the quality Evaluation aims add Correcting the weakness Evaluation टे कण करा जाए ना गोटे पिलार धरा जाऊ Weakness दूर्बड़ टा कोणा ची कोट अपिकरे से दूर्बड़ अची तो सईटाको आमें short करी बा Clarify करी बा Then evaluation is largely based on educational objectives So, evaluation टा अमेरो कहा उपरे निर्भर करी थाए ना कीची educational objectives उपरे निर्भर करी थाए And the learning experience एबंग learning experience उपरे निर्भर करी थाए Then education objective डा केमिती थाए देखांदू educational objective डा गोटे हुची reversible process बा Triangular process जोड़ा की केमिती हुए ना फार्स्ट educational objectives की थी दर्कार देन तारो आमें evaluation करीबा Evaluation परे आमें learning experience को जीबा Then learning experience दूरू पूरी आहरी कण करीबा The learning experience दूरू पूरी educational objectives को आउधरे जीबा तो इडा थिला तारो the triangular process Then आमें देखिवा difference between assessment and evaluation So assessment आउग evaluation भीत्रे difference दा कोण रही चीटिके देखिवा So assessment and evaluation भीत्रे कोण सबू difference रही चीटिके देखिवा So assessment and evaluation भीत्रे कोण सबू difference रही चीटिके रेखांतो assessment is a, is the process of objectively understanding the state or condition of a thing by observation and measurement तो observation देखिए कि एबंग कीची measure करी कि जोड़ा को आमें process करी था हूँ भा बुझी था हूँ So assessment, the assessment of teaching means assessment of teaching रह अर्थकन ना the measurement of its effectiveness ता सिए केते मात्रारे फड़ा प्रद हूँ ची माँ आमर teaching टा आमें जो teaching टा दोजु पिलामानों कूँ So that केते मात्रारे पिलामानों का उपरे effect करूँची मा केते प्रभाप पकोँची पिलामानों का उपरे तो सहिटा को आमें assessment बोली कोही था हूँ Then evaluation is the process of observing and measuring a thing for the purpose of judging it and of determining its value तार भेलू जानिवा पाईं आमें evaluation करी था हूँ Either by comparison to similar things or to a standard ता आमाने सेतिरे आमें किची similar जिन्सो देखू बाकिची standard जिन्सो देखी था हूँ तो याको आमें shortly कही परिवा जे evaluation of teaching means passing judgment on the teaching as part of an administrative process उटे administrative process हिसाब रहे जोज करीवा teaching process ताको आमें कहीवा evaluation process तो formative assessment is done by conducting test एटा important formative assessment हा भा फूस टाइप ऑब assessment is done by conducting test तो यारो right answer होवा formative assessment evaluation evaluating assignment assignment को evaluate करा जाए assessing projects किची project was work जियार जाई था है making observation एबं किची practically करा जाई था है तो एटा हुची आमनो formative assessment को था गवा गळा formative assessment केते बढ़े हाई था है जेते बढ़े on the process of teaching feedback महीं एटा दिया जाई था है very important question feedback महीं formative assessment करा जाई था है then आमे fully आको clarify करी बाया the formative assessment summative assessment evaluation आको fully clarify करी बाया then how to evaluate evaluate केमिती करा जाई ना evaluation process हुची दूइटा method रही ची आरो evaluation करी बारो first हुची norm reference evaluation आउटे हुची criterion बाकिची criteria माध्यवरे केमिती evaluation करा जाई था है this refers to the standardized test एटा हुची गुटे प्रका standardized test गुटे प्रका standardized test गुटे प्रका standardized test that are designed to compare and rank test takers in relation to another गुटे सही तो अन्यों रो तारो relation को compare करी जो evaluation करा जाई था है ताको आमे norm evaluation कही था हुची था हुची आरो completely meaning जोदी रहेख बात वे सच टाइपस अप involved questions based on the multiple choice format तो एटा जो norm reference बार्न दे जो अमरो evaluation करा जाई था है तो एटा को टाइप रो question करा जाई था है न multiple choice question करा जाई था है Then criteria reference evaluation दे कौन करा जाये? The criterion reference test and assessments major students perform again a fixed set of predetermined criteria or learning standard. तारो pillar learning standard कु देखी की, तारो criteria कु देखी की जो criteria फ्रस्तुत करा जाये थाये बाद जो planning करा जाये थाये Criterion reference evaluation, so these are extensively used in school education, तो यह गुड़ा सबो extensively कौ उथरे यूज करा जाये school education process रे आको यूज करा जाये, where criterion reference test are used to evaluate whether students have learned a specific body of language और acquired a specific skill test, अच्छा, शेठी फिला specific knowledge जानी थिवा दरकर, then आमें किछी theoretical discussion करूँ एवे आमें किछी question को आमें practice करिवा, first question हुजी, the purpose of measurement in education is to, the measurement रो, पर पोज कॉण, measurement कहीं की करा जाये थाये थारो, उदेश्य कॉण, तो education process रे, ताको आमें कॉण कोही थाऊ, तो first option हुजी आमरो, quantify the achievement of objectives, किछी objective कू quantify करा जाये थाये, evaluate the teacher's ability, शिख्यकों कर ability कू evaluate बा calculation करा जाये, then collect information for evaluation, evaluation पाई किछी information कू collect करा जाये, ना make decisions about students, ना पिला मानं करो किछी decision कू निया जाये थाये, तो ये भीतरु यारा right answer रोब option number three, जोडा की collect information for evaluation, evaluation पाई किछी information कू collection करा जाये, then two, the objective of evaluation is to, evaluation रो objective कॉण, बा काहीं की evaluation दा करा जाये, establish that learning has actually been achieved, learning डाकू actually achieved करीची की नहीं कूटे पिला, learning डाकू बा कूटे जिनिसो डाकू पिला completely भुझीची की नहीं से डाकू establish करीवा, know what the child has learned, ना जानिवा पिला कूण सिखी ची, know about learning difficulties of the child, पिला रो learning difficulties बा कूँ टाइप रो question रेज तारो problem बेशी रोईची सेटा कू जानिवा, ना all of these, तो ये भीतरु right answer रोब all of these, then number three कूआ में जिवा, which of the following is not a characteristic of evaluation, तो ये भीतरु evaluation रो कूड़ा कूटे characteristic नू है, means यारो कूडे property नू है, it is the comprehensive process, comprehensive process covering all the three domains of the behavior, behavior रो जों तिनीटा domain रोही ची, तो साइडा कूश ये कूबर करूची की नहीं, it is a systematic process going in the direction of pre-determined objectives, उपरे systematic process रे तारो goal कू achieve करूची की नहीं, it is done at the end of the task, उड़े task रो सेसर है याको करा जाई थाए, ना it is a purposeful activity, fulfilling the requirement of the teacher and the taught, that means उड़े पिला एबंग सिख्य का भीतर है, तांकर जो purpose मता रो उद्देश्य जों थाए, learning रो सेड़े कू फूलफिल करूची की नहीं, तो यह भीतर ही right answer हो, option number 3, then number 4, which of the following statement is true, यह भीतर को statement है, गुड़े true statement, evaluation is a component of measurement, evaluation होजी measurement रो गुड़े component, तारो गुड़े sample, number 2, evaluation is an extension of measurement, गुड़े measurement process रो extension, तारो व्रुद्धिता, ना, evaluation is a term used interchangeably with measurement, ना, measurements होई तो interchangeably होई थाए, ना, evaluation is completely different from measurement, evaluation ता, measurement थारो different, नुहे, यह नुहे, तो यह रो, right answer होब, option number 3, तो वीडियो टी जोदी भल लागी थीवा, तेबे वीडियो को लाइक करिवा सोई ता, सब्सक्राइब करते हुए, धन्यवाद,